नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है HFCL limited. इस स्टॉक 135 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में इसने 3.84% का अपमूव दिया है आज। मार्केट कैप है इसकी 19,447 करोड़ की। प्रमोटर होल्डिंग 37.60% है। बुक वैल्यू 27.40 है। डिविडेंड यील्ड 0.15% है एंड फेस वैल्यू 1 है। फंडामेंटल वीडियो मैंने ऑलरेडी बना चुकी हूँ, प्लेलिस्ट में ऐड कर दूँगी, आप देख सकते हैं। अभी के लिए शॉर्ट में देखें तो ये स्टॉक 50 एंड 200 DMA दोनों से ऊपर ट्रेड कर रहा है, जो कि एक अच्छी बात है। पी रेशियो की बात करें तो मीडियम से छोटी सी ऊपर है, इतनी कोई दिक्कत की बात नहीं है अभी फाइव इयर्स के टाइम स्पैन पे। एंड वन मंथ पे देखें तो छोटी सी नीचे है, तो ये एक अच्छी बात है, पॉजिटिव पॉइंट है हमारे लिए। सेल्स एंड मार्जिन की बात करें तो ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन जो है हमारा वो ट्वेंटी नाइन पॉइंट टू फाइव पे है एंड जो सेल्स है क्वार्टर ऑन क्वार्टर डिक्रीज़ हुई थी, बट ओवरऑल रिजल्ट हमारा अच्छा आ गया था, तो उसकी वजह से हमें रन देखने को भी मिला है। अभी के लिए हम देखें शेयर होल्डिंग पैटर्न, तो शेयर होल्डिंग पैटर्न में प्रमोटर्स ने 0.06% कम किया है एंड एफ आई आईज़ ने भी अपनी होल्डिंग कम करी है, डी आई आईज़ ने बहुत स्ट्रांगली अपनी होल्डिंग बढ़ाई है। पब्लिक के पास 47.91% है, पहले 48.91 था, 1% पब्लिक के पास कम हो गया है एंड जो अदर्स की शेयर होल्डिंग है 0.06% वो इंटैक्ट है। Number of share holders increase हुए हैं। अभी के लिए चलते हैं इसके चार्ट पे। चार्ट पे देखिए, हमने तीन दिन पहले जो एनालिसिस करी थी, जब हमें ये इन्वर्टेड हैमर मिला था, हमने तभी बात करी थी कि यहाँ पे स्टॉक हो सकता है कि थ्री वाइट सोल्जर्स बनाने की कोशिश कर रहा हो एंड जो कि पैटर्न यहाँ पे भी पहले देखा गया था उसी की उम्मीद थी एंड वही यहाँ पे पैटर्न देखने को मिला है हमें। एंड हमारे जो यहाँ तक के टारगेट थे इस मंथ के एंड के, उसका एक दिन और बचा है। मुझे लगता है कल मूव मिल सकता है, बट प्रॉफिट बुकिंग कल स्ट्रांगली मुझे लगता है देखने को मिल सकती है। साथ के साथ वॉल्यूम की बात करें तो आज वॉल्यूम 76.305 मिलियन का आया है एंड कल 67% का आया था, उससे पहले 32.94% का आया था। तो हमें तीन यहाँ पे मारूबोजू कैंडल मिली है, बुलिश पैटर्न है। आज इसने न्यू हाई भी बनाया है, I believe so. इसका पुराना हाई जो था 52 वीक हाई बनाया है इसने, पुराना हाई था इसका one thirty five point four zero and आज जो बनाया है वो 135.70 है, तो point zero, point four zero rupees इसने ऊपर किया है, 40 पैसे का इसने ऊपर आज हाई टच किया है। तो कॉन्ग्रेचुलेशन, न्यू हाई भी बना है, डब्ल्यू भी बना है यहाँ पे। तो अभी के लिए अगर देखा जाए तो वीकली कैंडल एक बार चेक करते हैं, डिलीवरी परसेंटेज के बाद हम डिसाइड करेंगे क्या हो सकती है एंट्री एंड एग्जिट। तो अभी के लिए देखें तो स्टॉक डेफिनेटली बायर्स के हाथ में है एंड आरएसआई बिल्कुल सही पॉइंट पे है, बस आरएसआई उस पॉइंट के काफ़ी करीब है जहाँ से ये छोटा सा हॉल्ट लेती है।
सिक्सटी को टेस्ट करके आ सकती है फिर से। यहाँ पे ये रेजिस्टेंस बनी हुई है एंड यहाँ पे ये सपोर्ट बना हुआ है, तो ये पॉइंट थोड़ा सा क्रूशियल रहेगा मुझे लगता है। अभी के लिए चलते हैं हम इसके डेली चार्ट पे एंड कुछ एनालिसिस करने की कोशिश करते हैं कि यहाँ पे क्या किया जा सकता है। और तो यहाँ पे सबसे पहले तो मुझे लगता है कि कुछ प्रोमिनेंट नहीं है, बट यस ये अप ट्रेंड ज़रूर बनता हुआ यहाँ पे दिख रहा है। तो पहले तो उसको लगा लेते हैं हम, क्योंकि यहाँ पे okay let's start from here and यहाँ पे कहीं पे मुझे लगता है कि इसका लेके चलते हैं हम, क्योंकि वो थोड़ा सा ज़्यादा वो हो जाएगा। ओके, तो ये हमारा कहीं ना कहीं अप ट्रेंड बनता हुआ दिख रहा है एंड इसी के अंदर अभी स्टॉक I believe trade कर रहा है। Let's see, okay all right. तो देखिए यहाँ पे थ्री पॉइंट्स कहाँ पे हो रहे हैं मैच, तो यहीं पे हो रहे हैं one and then two three four. तो देखिए अब यहाँ पे एनालिसिस थोड़ी हमें इजी हो जाएगी करनी। तो यहाँ पे हमें अप ट्रेंड बनता हुआ दिखाई दे चुका है एंड आज जो रेजिस्टेंस आई है तो बेसिकली यहाँ के आ, इसकी लेके आया है चैनल की। दूसरा यहाँ से पहले भी मैंने बात करी कि हो सकता है इस चैनल को कल ब्रेक करे, क्योंकि जिस तरीके का वॉल्यूम आ रहा है वॉल्यूम को देख के लग रहा है कि हो सकता है ये ब्रेक करे, हो सकता है इस टारगेट को अचीव ही कर जाए, बट श्योर नहीं है इस टारगेट को अचीव करेगा नहीं करेगा, क्योंकि थोड़ा सा मुझे यहाँ पे उतना स्ट्रांग नहीं लग रहा है। अब इस स्टॉक में अच्छी बात ये है, पहले इसको हम हटा लेते हैं थोड़ा सा, नहीं तो बहुत ज़्यादा वो हो जाएगा। तो इस स्टॉक में अच्छी बात मुझे ये लग रही है अभी के लिए कि इस रेजिस्टेंस के ऊपर इसने सस्टेन किया है, बट ये जो इसकी हाई की रेजिस्टेंस थी उसको ऑफ कोर्स उससे नीचे इसने क्लोजिंग दी है एंड uh, ये चैनल की भी रेजिस्टेंस ऑफ कोर्स यहाँ पे आई है, क्योंकि अब आज ही हमने चैनल क्रिएट किया है, बट कहीं ना कहीं बनता हुआ दिखाई दे रहा था ये। तो अभी के लिए हम चलते हैं बीएसई पे एंड चेक करते हैं इसका डिलीवरी वॉल्यूम। तो डिलीवरी वॉल्यूम मैंने ठीक स्टॉक निकाला है, येस। तो यहाँ का प्राइस जो सॉरी प्राइस बैंड है वो है ट्वेंटी परसेंट का एंड न्यूज़ एज सच अभी तक कोई भी नहीं है। तो डिलीवरी वॉल्यूम जो गया है, डिलीवरी परसेंटेज जो गया है twenty three point seven three percent गया है, which is not very strong, ठीक है। तो यहाँ पे मुझे लगता है कि कल अगर मूव मिल सकता है, साथ के साथ प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलेगी एंड यहाँ तक स्टॉक मुझे लगता है ट्रेड करता हुआ दिख सकता है वन हंड्रेड थर्टी थ्री तक। अगर नहीं तो हो सकता है यहाँ पे भी सस्टेन कर सकता है, क्योंकि ये भी एक रेजिस्टेंस तो बनी ही हुई है, वन हंड्रेड थर्टी फाइव के आसपास भी सस्टेन कर सकता है। एंड uh, मुझे लगता है कि आर एस आई सिक्सटी के पास आएगी, इसको टेस्ट करेगी, जो कि हमने पहले भी बात करी थी कि यहाँ से मूव मिलेगा कल, एंड कल हमने बात करी थी और उसके बाद आर एस आई यहाँ पे टेस्ट करने आएगी। तो हो सकता है कि अगर इस स्टॉक को इस जो सपोर्ट है उसको अगर ब्रीच करता है तो मुझे लगता है कि ये वाला सपोर्ट भी फिर एक बनता हुआ दिखाई दे रहा है, which is one hundred and thirty two. इसको कर लेते हैं हम येलो, तो वन हंड्रेड थर्टी टू का सपोर्ट भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर इसको ये ब्रीच कर देता है तो यहाँ से इसको रिवर्सल मिलने की काफ़ी संभावना है। तो let's see कल क्या होता है, वॉल्यूम किस तरीके का रहता है एंड मार्केट किस तरीके की रहती है, उसके ऊपर भी काफ़ी डिपेंड करता है। तो अभी के लिए मुझे लग रहा है कि अगर ये मूव देगा तो अगर ये मूव अभी देता है तो मुझे लगता है कि यहाँ तक के मूव मिल सकते हैं एंड रिवर्सल मिल सकता है इसको वहाँ से, तो टच कर सकता है, हो सकता है सस्टेन ना करे। तो फोर परसेंट के मूव के आसपास की उम्मीद है। कल जो हमने एनालिसिस करी थी तो हमने यही बोला था कि फोर परसेंट के आसपास मूव मिल सकते हैं और वो मैंने इस रेजिस्टेंस को ध्यान में रखते हुए और इसके हाई को ध्यान में रखते हुए बोला था एंड कहीं ना कहीं वही देखने को मिला है। तो अभी थोड़ा सा लेट्स सी कि क्या होता है, थोड़ा सा वॉल्यूम के ऊपर खासा ध्यान रख के चलें। एंड जो हम देख रहे थे तो न्यूज़ अभी के लिए कुछ भी नहीं है इमीडिएट, कुछ अभी मैंने जल्दी बना दी है वीडियो, अगर इसके थोड़े बाद आ जाए तो आप और समझ ना आए, कुछ समझ आ जाए न्यूज़ तो बड़ी अच्छी बात है कि बार कुछ ये बड़ी नॉर्मल सी चीज़ें भी होती हैं तो हम भी कंफ्यूज हो जाते हैं कि बार समझ नहीं आती हैं, तो उस चीज़ को आप मुझे बोल सकते हैं कमेंट सेक्शन में एंड मैं कोशिश करूँगी कि उसको रीड करके एंड जितना मुझे समझ आए आपको उस उतना कन्वे करने की कोशिश करूँगी, ठीक है। और ये जो हमारे यहाँ के टारगेट हैं, मंथ एंड के जो हम टारगेट लेके चले हैं, उसको अचीव करने के लिए हमें 26% के आसपास के मूव की ज़रूरत है। तो मुझे लगता है आरएसआई आएगी, ऑल हॉल्ट लेगी यहाँ पे, होल्ड बना के फिर उसके बाद मूव देगी। और ये वाला एरिया आरएसआई का जो है वो भी रेजिस्टेंस वाला है 69 पे, 69 या 70 पे, तो आरएसआई इसके पास आएगी, थोड़ा सा इसको हिकअप भी आएगा, तो उसके बाद मुझे लगता है कि कल काफ़ी चांसेस हैं कि नीचे आ सकता है, ठीक है। तो आ, ये मेरी एनालिसिस है, कोई बाई सेल होल्ड की रिकमेंडेशन नहीं है। आप अपनी एनालिसिस कीजिए, जानिए, समझिए, पढ़िए और फिर इन्वेस्ट करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।